इस जूद किन दिनी से ठोड़के नाता जाव कारे अमन है रवजाद नमस्कार आप देखने एक्सपोज इंडिया मैं हूँ आपके साथ आयूशी श्रिवास्त केरल में एक गर्बती मादा हाती के मौत का मामला तूल पकड़ता जा रहा है मामले की जाज की आदेश दे दिये गए हैं जिन लोगों ने अननास में विस्पोटक रखकर हाती को खिलाया था उनकी धर पकड़ की कोशिश भी अब तेज हो गई है केरल की मलंपुरम की ये तस्वीर इंसानियत को छख छोड़ देने वाली है या एक गरवती मादा हतनी खाने की तलाश में जंगल के पास वाले गाउं पहुची लेकिन वहां शरारती तत्वों ने अननास में पटाके भर कर हतनी को खिला दिया जिससे उसका मूँ और जबड़ा पूरी तरीके से जखमी हो गया वन्विभाग के एक अधिकारी के मताबिक विस्पोटक से उसके दाथ भी तूट गए इसके बाद भी मादा हतनी ने गाव में किसी को भी नुकसान नहीं पहुचाया और वो वेलियार नदी पहुच गए जहां वो तीन दिन तक पानी में मूँ डाले खड़े रहे बाद में उसकी और गर्ब में पल रहे बच्चे की मौत हो गए अधिकारीयों के मताबिक हतनी के उम्र 14 से 15 साल रही हो गी वन्विभाग के अधिकारीयों को ये हतनी 25 मई को मिली थी 27 मई को नदी में खड़े खड़े उसने दम तोड़ दिया वन्विभाग ने उसकी जान बचाने की कोशिश की लेकिन चमतकार नहीं हो सका बीजेपी सांसर और अक्टिविस्ट मेंका गांधी ने किरल सरकार को सवाल उठाए है और कड़ी कारवाही की मांग की है वन्विभाग ने मादा हतनी की हत्या के मामले में अग्यार्थ लोगों के खिलाफ केस दर्च कर लिया है इसके लिए जिमदार लोगों की पहचान और धरपकर की कोशिश तेज कर दी गई है हतनी की मौत पर पूरा देश उबल रहा है लोग सोशल मीडिया पर अपना गुस्सा जाहिर कर रहे है रतनताटा से लेकर भारते कृकेटर विराट कोली ने ट्वीट कर इन्साफ मांगा है हतनी की मौत पर पूरा देश शोक में है इसकडी में भारते क्रेट टीम के कप्तान विराट कोली ने भी अपनी भावनाई व्यक्त की है विराथ ने ट्वीट किया केरल में जो हुआ वो सुनकर चकित हूँ चलिए जानवरों से प्यार से पेश आते हैं और अब इस काईराना हरकत पर विराम लगाते हैं वही बॉलूट स्तारों ने भी इसे लेकर नाराज़गी जाहिर की है अक्षे कुमार ने लिखा हो सकता है कि जानवर कम जंगली है और इंसान कम इंसान हो जानवरों से प्यार करने वाले कॉमेडियन कपिल शर्मा और अभी नेत्री शर्दा कपूर ने भी इस खटनाकरम से बहुत आहत है वैदेश के उद्योगपती रतन टाटा ने इस पर द्युख व्यक्त करते हुए इसे सोची समझी हत्या बताया है साथ ही म्याय की मांग की है यह रिपोर्ट एक्सपोस इंडिया इस जूद कि दुरी से ठोड़के नाता जाओ प्रारे अमन है रजाँ इंसानों और जानवरों की बीच संख़श के मामली आए दिन आते हैं लेकिन यह पहली बार है जब किसी खतनी को इस तरह से विस्पोटक खिला कर मारा कया है इस खबर पर बस इतना ही आप बने रही है हमारे साथ आलिया भाट यह वाचिंग एक्सपोस इंडिया कीप वाचिंग